अपने ग्राफ के डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से ग्राफ्स को रिप्रेजेंट करना है। ग्राफ्स को रिप्रेजेंट करना एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अगर आप लोगों को ग्राफ को रिप्रेजेंट करना आ गया तो आप लोग समझ लो कि आपको ग्राफ के एल्गोरिथम्स बहुत आराम से समझ में आ जाएंगे। और अगर आपको समझ में नहीं आया कि ग्राफ कैसे रिप्रेजेंट होता है तो आप लोगों को एल्गोरिथम समझने में भी दिक्कत होगी। तो विद that said आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर ग्राफ थ्योरी में हमने सो फार क्या क्या चीज़ें पढ़ी हैं इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर ग्राफ थ्योरी में सबसे पहली बात जो हमने देखी थी वो ये थी कि नोड्स और एज से मिलकर बना होता है हमारा ग्राफ, ठीक है। तो हमारा ग्राफ क्या होता है, सिंपली नोड्स और एज से मिलकर बना होता है। अगर मैं यहाँ पर एक सैम्पल ग्राफ बनाऊँ कुछ इस तरह से, जहाँ पर मैं एक नोड मान लो सेवन ले लेता हूँ, एक नोड यहाँ पर एट ले लेता हूँ, एक नोड यहाँ पर वन ले लेता हूँ और मैं कुछ इस तरह से जो है नोड्स को मिला देता हूँ, तो ये हमारा डायरेक्टेड ग्राफ हो गया क्योंकि मैं यहाँ पर एरोज बना रहा हूँ। और ये जो है ये हमारी क्या है, ये हमारी एज है और ये क्या है हमारा, ये हमारा नोड है, ठीक है। हमने अभी तक ये देखा था कि भाई नोड्स और एजेस से मिलकर हमारा ग्राफ बनता है, इसको रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स को मॉडल करने में यूज़ किया जाता है। अब जैसे कि सोशल नेटवर्क को किस तरह से मॉडल करना है, ये सब चीज़ें हम ग्राफ थ्योरी में, ग्राफ थ्योरी से सीखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग वेबसाइट लिंक्स को मॉडल कर सकते हैं, वेबसाइट लिंक्स को स्टडी कर सकते हैं। एक वेबसाइट है जैसे उसके अंदर बहुत सारे लिंक्स हैं, तो कौन सा लिंक इधर की तरफ जा रहा है इसका एक ग्राफ बनाया जा सकता है और उस ग्राफ की सहायता से कुछ रियल वर्ल्ड वेबसाइट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सकता है। सिमिलरली बहुत सारी और प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है ग्राफ, जैसे कि क्या दिल्ली और कैलिफोर्निया के बीच में एक रूट है, क्या एग्जिस्ट करता है ऐसा कोई रूट, क्या कोई ऐसा रूट है जो कि रोड के थ्रू आपको कैलिफोर्निया पहुंचा दे दिल्ली से स्टार्ट करते हुए। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आंसर करता है आपका ग्राफ। और कुछ और प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करता है, जैसे कि is a friend of B in a social network, is a friend of B in a social network, उसी के साथ साथ is site A linking to site B. तो इस तरह के और भी बहुत सारे सवाल हो सकते हैं जिसका आंसर हमको ग्राफ थ्योरी से मिलता है। अब हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे कि किस तरह से एक ग्राफ को रिप्रेजेंट किया जा सकता है, क्योंकि ग्राफ का रिप्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमारे पास प्राइमरीली दो इंप्लीमेंटेशंस होते हैं। मैं यहाँ पर प्राइमरीली दो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यही सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाले इंप्लीमेंटेशंस होते हैं। जो पहला इंप्लीमेंटेशन है वो है हमारा Adjacency List और जो दूसरा इंप्लीमेंटेशन है वो है Adjacency Matrix. ये दोनों जो हमारे इंप्लीमेंटेशंस हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और उसी के साथ साथ जो भी हम और इंप्लीमेंटेशंस देखेंगे वो भी यूज़ किए जा सकते हैं ग्राफ को मॉडल करने के लिए, बट Adjacency List और मैट्रिक्स सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। तो इनको बहुत ध्यान से समझना और बहुत आसान है, मैं आप लोगों के लिए और आसान बना दूंगा, तो टेंशन वाली तो कोई बात ना कभी थी और ना है। अब यहाँ पर देखना कि Adjacency List क्या होता है। हम लोग क्या करते हैं, स्टोर करते हैं nodes with the list of its neighbours. अब ये क्या है ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। मान लो मैंने ग्राफ यहाँ पर बनाया ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो से मैं कनेक्ट कर रहा हूँ वन को, ठीक है, वन से मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, सॉरी ज़ीरो को टू से कर रहा हूँ और टू को मैं वन से कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर, आ, अभी मैंने यहाँ पर डायरेक्टेड ग्राफ बना दिया, बट ये, नॉन डायरेक्टेड ग्राफ भी हो सकता था। ज़ीरो, टू और वन तीन नोड्स हैं जो कि एक दूसरे से लिंक्ड हैं। मुझे ये इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है सिंपली। एक, एक तो मुझे ये स्टोर करना है कि ये तीन नोड्स हैं और मुझे ये स्टोर करना है कौन सा कौन से वाले से लिंक्ड है, ठीक है।
इसको मैं Adjacency List से कर सकता हूँ, मैट्रिक्स से कर सकता हूँ, बताऊंगा कैसे। और यहाँ पर अभी हाई लेवल पर सुन लो, mark the nodes with the list of its neighbour, यानी कि ज़ीरो जो है मेरा वो किस किस से कनेक्टेड है ये मैं स्टोर कर लूँगा। ज़ीरो किस किस से कनेक्टेड है, वन और टू से, तो ज़ीरो के लिए हो गई मेरी लिस्ट वन और टू, ठीक है। एक लिंक्ड लिस्ट मैंने स्टोर कर दी वन और टू। मैं एक काम करता हूँ कि ये जो ग्राफ है इसको मैं नॉन डायरेक्टेड बनाता हूँ और उससे चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ये जो मेरा ग्राफ है इसको मैं नॉन डायरेक्टेड बना दूंगा, मैं कोई एरो वगैरह नहीं लगाऊंगा। तो ज़ीरो के लिए हमारे पास दो नोड्स हैं जो कि उससे कनेक्टेड हैं, वन और टू। वन के लिए दो नोड्स हैं, ज़ीरो और टू जो कि कनेक्टेड हैं, और ये मैं एरो इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि ये लिंक्ड लिस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और टू के लिए सिमिलरली ज़ीरो और वन है। और ये बहुत सिंपल सा ग्राफ है, हम लोग और ग्राफ स्टडी करेंगे, आपको दिखाऊंगा किस तरह से Adjacency List काम करती है, थोड़ा सा वेट करो। और Adjacency Matrix भी सिंपल सी चीज़ है, आप एक मैट्रिक्स बना लो कुछ इस तरह से। जैसे इस पर्टिकुलर ग्राफ के लिए अगर मैं बनाऊं तो कुछ इस तरह से बनाऊंगा, ज़ीरो वन और टू यहाँ पर लिखूंगा, ज़ीरो वन और टू यहाँ पर लिखूंगा, और इसके बाद ये जो मेरी टेबल बनी इसको आप मैट्रिक्स कह लो, ये जो मैट्रिक्स मेरे पास बनी इसके अंदर मैं क्या करूँगा कि जो भी कनेक्टेड हैं एक दूसरे से उसको मैं यहाँ पर मार्क कर दूंगा। अब क्या ज़ीरो ज़ीरो से कनेक्टेड है? नहीं, ज़ीरो ज़ीरो से कनेक्टेड नहीं है। क्या ज़ीरो ज़ीरो से कनेक्टेड हो सकता था? हाँ हो सकता था, कुछ इस तरह से। अगर इस तरह से कनेक्टेड होता तो उसे सेल्फ लूप कहते, लेकिन इस ग्राफ में सेल्फ लूप नहीं है, तो अभी के लिए मैं इस सेल्फ लूप को जो है हटा दूंगा, ठीक है, क्योंकि ये मौजूद नहीं है हमारे ग्राफ में। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि इसको कुछ इस तरह से वापस से बना दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो से कनेक्टेड नहीं, क्या ज़ीरो वन से कनेक्टेड है? हाँ है, तो यहाँ पर वन लिखूंगा, यहाँ पर वन लिखूंगा, वन भी ज़ीरो से कनेक्टेड है तो यहाँ पर वन लिखूंगा, यहाँ वन, और जो कनेक्टेड नहीं है उनको मैं यहाँ पर ज़ीरो लिख दूंगा, ठीक है। तो ये हमारी Adjacency Matrix बन गई, ठीक है। तीसरा तरीका हमारे पास है एज सेट, और भी हमारे पास बहुत सारी इम्प्लीमेंटेशंस एग्जिस्ट करती हैं, जैसे कि कॉम्पैक्ट लिस्ट इम्प्लीमेंटेशन है एक हमारी, और उसी के साथ साथ एक कॉस्ट Adjacency List और कॉस्ट Adjacency Matrix है, इसके बारे में भी बताऊंगा आपको कि ये किस तरह से काम करती है। बट अभी के लिए आप लोग जो है इसको आ, ऐसे ही समझ लो कि यहाँ पर जो कॉस्ट Adjacency List है उसमें वन की जगह कॉस्ट डाल देते हैं और Adjacency Matrix में वन की जगह कॉस्ट डाल देते हैं। अब इन सारे तरीकों को एक एक करके समझ लेते हैं। बहुत ही हाई लेवल पर मैंने आपको एक रफ आइडिया तो दे ही दिया है। अब यहाँ पर Adjacency List की बात करते हैं और उससे पहले मैं एक ग्राफ बनाना चाहता हूँ जिसको मैं रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। तो मैं जल्दी से उस ग्राफ को ड्रॉ कर लेता हूँ सबसे पहले, जिसको मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि एक ग्राफ बनाऊँगा और एक ग्राफ बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगा। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ज़ीरो लिख दूंगा, ठीक है, एक ये हो गया। फिर मैं यहाँ पर लिख दूंगा वन, फिर मैं यहाँ पर लिख दूंगा टू, फिर मैं यहाँ पर लिख दूंगा थ्री, फिर मैं यहाँ पर लिख दूंगा फोर, ठीक है। और मैं यहाँ पर देखता हूँ कि मैंने ये जो नोट्स बनाए कितने बनाए, zero one two three four, हाँ ठीक है, ये पांच नोट्स हैं ज़ीरो से लेके चार तक। और मान लो ज़ीरो वन से कनेक्टेड है, वन टू से कनेक्टेड है, वन थ्री से कनेक्टेड है और ज़ीरो टू से कनेक्टेड है, और उसी के साथ साथ टू फोर से कनेक्टेड है, ठीक है, और थ्री फोर से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। ये एक ग्राफ है, ठीक है, सिंपल सा मैंने ग्राफ यहाँ पर बना दिया और मैं यहाँ पर जल्दी से इसको कुछ इस तरह से कर दूंगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ज़ीरो वन टू थ्री और फोर, ये पाँच नोट्स हैं। अब Adjacency List जब मैं बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पर किस तरह से ज़ीरो को बनाऊँगा, ज़ीरो से कौन कौन कनेक्टेड है। सबसे पहले तो यहाँ पर मैं एरो लगाकर लिख दूंगा कि भाई ज़ीरो से वन कनेक्टेड है, ठीक है। और उसी के साथ साथ कौन कनेक्टेड है, ज़ीरो से टू कनेक्टेड है। क्या कोई और ज़ीरो से कनेक्टेड है? नहीं, ज़ीरो से कोई और कनेक्टेड नहीं है। सिमिलरली वन से कौन कौन कनेक्टेड है, वन से तीन नोड्स कनेक्टेड हैं, एक ज़ीरो, एक टू और एक थ्री। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैं यहाँ पर आप लोग को दिखा देता हूँ ये चीज़ बहुत ही अच्छी तरीके से कि एक तो यहाँ पर हमारे पास ये वाली एज है जो कि वन से कनेक्टेड है, एक ये वाली एज है जो वन से कनेक्टेड है और ये एक ये वाली एज है जो कि वन से कनेक्टेड है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जल्दी से लिख दूँगा यहाँ पर वन से कौन कौन कनेक्टेड है। वन से कनेक्टेड है सबसे पहले तो हमारा कनेक्टेड है ज़ीरो, ठीक है, वन से, और उसी के साथ साथ उसके बाद कौन सा कनेक्टेड है, टू कनेक्टेड है और थ्री कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये यहाँ पर मैंने ज़ीरो, टू और थ्री लिख दिया और मैं सारे नोट्स के लिए लिखूंगा ताकि आपको एक अच्छा आइडिया लग जाए, ठीक है। मैं यहाँ पर स्किप नहीं करूँगा कोई भी नोट। टू के लिए कौन कौन है, एक तो ये वाली एज है, ठीक है, कौन सी, ये वाली एज, फिर ये वाली एज, फिर ये वाली एज, यानी कि two to zero, two to one और टू टू फोर, ये तीन हमारे पास एजेस हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से लिख देता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कि टू से हमारी कनेक्टेड है सबसे पहले तो ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो कनेक्टेड है। उसके बाद कौन है, वन कनेक्टेड है। उसके बाद कौन है, उसके बाद यहाँ पर लिख देता हूँ फोर कनेक्टेड है। Same goes for three and four as well. Three से सिर्फ एक मुझे कनेक्टेड दिख रही है जो कि है वन, और फोर से मुझे कौन कौन कनेक्टेड दिख रहे हैं, फोर से सिर्फ टू कनेक्टेड है, ठीक है। और ये सारी अपने आप में लिंक्ड लिस्ट है। कौन कौन सी लिंक्ड लिस्ट है मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़ लिंक्ड लिस्ट है। ये एक लिंक्ड लिस्ट है, ठीक है, ये एक लिंक्ड लिस्ट है, ये एक लिंक्ड लिस्ट है, ये एक लिंक्ड लिस्ट है, ठीक है। तो ये मैं आपको बताता हूँ, ये लिंक्ड लिस्ट है, एक नोड वाली लिंक्ड लिस्ट। और मैं यहाँ पर जल्दी से एक एरो बनाकर आप लोग को ये भी बता दूँ कि एक लिंक्ड लिस्ट है, ये अपने आप में एक एक लिंक्ड लिस्ट है, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ समझ में आ गई आप लोगों को कि ये जो तीनों, जो ये वन और टू है, ज़ीरो टू और थ्री है, ज़ीरो वन और फोर है, ये सब एक लिंक्ड लिस्ट है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, एक लिस्ट बना सकते हैं, ठीक है, एक एरे आप कह लो, एक एरे बना सकते हैं। उस एरे के अंदर हम लोग पॉइंटर स्टोर कर सकते हैं। और क्या होगा, पॉइंटर्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, हम जो ये लिंक्ड लिस्ट है इनके हेड से कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि जो ये वाला पॉइंटर है, यहाँ पर जो पॉइंटर है वो इस वाली लिंक्ड लिस्ट के हेड से कनेक्टेड रहेगा। कौन सी लिंक, लिंक्ड लिस्ट के हेड से, इस वाली लिंक्ड लिस्ट के हेड से। वन में पॉइंटर स्टोर होगा जो कि इसकी लिंक्ड लिस्ट का हेड रहेगा। ये जो टू में पॉइंटर होगा वो ये वाला जो हमारा हेड है इस लिंक्ड लिस्ट का उसमें रहेगा, उसको स्टोर करेगा। थ्री जो है वो इस लिंक्ड लिस्ट के हेड को स्टोर करेगा, फोर इस लिंक्ड लिस्ट के हेड को स्टोर करेगा। I hope समझ में आ गया होगा अब तक, और बहुत ही ईजी भी था, ठीक है। तो ये Adjacency List रिप्रेजेंटेशन हो गई, बहुत ही बढ़िया, सिंपल और सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली, मैं आर्ग्यूबली इसको कह सकता हूँ सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली इम्प्लीमेंटेशन है एक ग्राफ को रिप्रेजेंट करने के लिए।
अब हम लोग देखते हैं Adjacency Matrix क्या है Adjacency Matrix और इसको क्यों इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो Adjacency Matrix क्या है, सबसे पहले तो ये सिंपली एक किसी भी ग्राफ को आप लोग को अगर, अ, रिप्रेजेंट करना है तो आप यहाँ पर जीरोस एंड वंस फिल कर सकते हैं, अगर दो नोड्स कनेक्टेड हैं तो। अगर दो नोड्स कनेक्टेड नहीं है तो आप नहीं करेंगे। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा बड़ा ग्राफ ले लिया तो मैं एक दूसरे ग्राफ का एग्जांपल लूँगा यहाँ पर, और यहाँ पर हमारे पास छः नोड्स होने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर जल्दी से ग्राफ बना लेता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा ज़ीरो, ठीक है, और यहाँ पर लिखूँगा वन, और यहाँ पर लिखूँगा टू, और यहाँ पर लिखूँगा थ्री, और यहाँ पर लिखूँगा फोर, और एक और एक्स्ट्रा नोड यहाँ पर है और मैं यहाँ पर लिख दूँगा फाइव। और थोड़ा सा अलग तरह का ग्राफ बनाने की इस बार कोशिश करूँगा ताकि आप लोग को एक अच्छा आइडिया लगे कि यार ग्राफ इस तरह के भी हो सकते हैं, ठीक है। ज़ीरो से कौन कौन कनेक्टेड है, फाइव कनेक्टेड है बस, ठीक है। तो ज़ीरो से सिर्फ फाइव कनेक्टेड है तो मैं यहाँ पर वन लिख दूंगा, ठीक है। और क्या मैं बाकी सब जगह ज़ीरो लिख सकता हूँ? हाँ, मैं ज़ीरो लिख सकता हूँ। ज़ीरो से वन कनेक्टेड नहीं है, टू कनेक्टेड नहीं है, तो यहाँ सब जगह मैं ज़ीरो लिख सकता हूँ, क्योंकि अगर आप लोग ऊपर पढ़ें तो मैंने लिखा है कि one for an edge between I and J, zero otherwise. Zero लिख दो अगर एज नहीं है, वरना वन लिख दो, ठीक है। वन से कौन कनेक्टेड है, सिर्फ फाइव। मैं काम करता हूँ, सबसे पहले वन भर लेता हूँ जहाँ जहाँ है, और फिर उसके बाद ज़ीरो भर लूँगा। टू से कौन कौन कनेक्टेड है, मैंने टू को किसी से कनेक्ट नहीं किया, मैं टू को कनेक्ट कर ही देता हूँ, ठीक है। टू को ज़ीरो से कनेक्ट कर देता हूँ। इन that case, अ, मुझे ज़ीरो वाली रो को भी चेंज करना पड़ेगा, इसलिए मैं एक काम करूँगा, इसको थोड़ा सा आसान रखने के लिए थ्री से कनेक्ट कर दूँगा, ठीक है। तो मैंने इसको थ्री से कनेक्ट कर दिया। अब मैं यहाँ पर जब नोड वन के लिए लिखूँगा तो आप लोग देखो सिर्फ एक, सिर्फ एक इससे कनेक्टेड है नोड वन, सिर्फ फाइव से, ठीक है। और इसके साथ साथ अगर मैं नोड टू की बात करूँ तो ये सिर्फ थ्री से कनेक्टेड है, तो यहाँ पर भी मैंने वन लिख दिया। अगर मैं बात करूँ नोड थ्री की तो ये तीन नोड से कनेक्टेड है, फाइव, टू और फोर। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फाइव के आगे वन लिख देता हूँ, टू के आगे वन लिख देता हूँ और फोर के आगे वन लिख देता हूँ। क्या फोर किसी से कनेक्टेड है? हाँ, थ्री से कनेक्टेड है बस, ठीक है। तो यहाँ पर वन लिख दूंगा। फाइव किस किस से कनेक्टेड है? ज़ीरो से, वन से और थ्री से, तो ज़ीरो की जगह पर यहाँ पर वन आ जाएगा, और वन से भी कनेक्टेड है और थ्री से कनेक्टेड है। बाकी जगह पर अंडा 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 zero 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 शून्य ज़ीरो ज़ीरो शून्य ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर हमने Adjacency Matrix अपनी बना ली। अब अगर आपको पता करना है क्या टू और फाइव कनेक्टेड है तो आप क्या करोगे, यहाँ पर आओगे, ये चीज़ देखोगे और ये वाली कॉलम देखोगे, और आप देखोगे टू और फाइव कनेक्टेड हैं कि नहीं। और ये देखने के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पर अपने मन में एक लाइन ड्रॉ करोगे और यहाँ पर अपने मन में एक लाइन ड्रॉ करोगे और इस मैट्रिक्स के अंदर देख लोगे ज़ीरो है कि वन है। अगर ज़ीरो है तो कनेक्टेड नहीं है, वन है तो कनेक्टेड है, ठीक है, सिंपल सी बात है।
और ये थी Adjacency Matrix, ठीक है। एक हमारे पास कॉस्ट Adjacency Matrix भी होती है, कॉस्ट Adjacency Matrix, जिसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। सिंपल सी चीज़ है यार, वन की जगह पर कॉस्ट आ जाती है। अब जैसे इसी ग्राफ की अगर मैं बात करूं तो मान लो ये ज़ीरो से लेके फाइव तक कुछ सिटीज़ को रिप्रेजेंट कर रही होती, मान लो ज़ीरो रिप्रेजेंट कर रही होती बरेली, ठीक है, और ये रायपुर को रिप्रेजेंट कर रही है, मान लो ये बैंगलोर को रिप्रेजेंट कर रही है, ये मुंबई को रिप्रेजेंट कर रही है, ये दिल्ली को रिप्रेजेंट कर रही है, और ये मान लो कोलकाता को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो हमारे पास छः सिटीज़ हैं। अब अगर मैं जानना चाहता हूँ कि बरेली से लेकर कैलकाटा तक कितनी दूरी है, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा वो डिस्टेंस, ठीक है। और मैं यहाँ पर कुछ रैंडम नंबर्स फिल कर रहा हूँ, ठीक है। और मुझे पता है ये नंबर इतने ज़्यादा सेंस नहीं बना रहे हैं, बट मैं यहाँ पर रैंडम नंबर्स फिल कर रहा हूँ। तो जहाँ पर मैंने वन लिखा है वहाँ पर मैं क्या करूँगा, इन एज का नंबर लिख दूंगा। जैसे कि ज़ीरो टू फाइव है तो यहाँ पर मैं वन ना लिख के सेवन लिखूंगा, क्योंकि सेवन कॉस्ट है, कॉस्ट मतलब डिस्टेंस, ठीक है। कॉस्ट टर्म यूज़ किया जाता है टाइम के लिए, डिस्टेंस के लिए। फॉर एग्जांपल अगर आप ट्रैवलिंग सेल्समैन प्रॉब्लम, जो कि सिंपल सी एक प्रॉब्लम होती है, उसमें क्या होता है कि बहुत सारी सिटीज़ होती हैं, एक सेल्समैन होता है, उसको जाना होता है सारी सिटीज़ को विजिट करते हुए, शॉर्टेस्ट पाथ लेते हुए। तो दो सिटी के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको डिस्टेंस नहीं कॉस्ट कहते हैं, क्योंकि वो उस ट्रैवलिंग सेल्समैन के लिए कॉस्ट है। I hope कि समझ में आ गया आप लोग को। देखेंगे कॉस्ट Adjacency Matrix को आगे। और वही बात है जो मैंने आपको बताया, अगर मैं इसी ग्राफ की बात करूं, ये वाला ग्राफ जो मैंने लिया है ज़ीरो टू ले ज़ीरो टू फाइव नोट्स वाला, मैं एक बहुत ही सिंपल सा ग्राफ बनाता हूँ यहाँ पर, और कुछ सिटीज़ को कनेक्ट करूँगा और वहाँ पर कॉस्ट आ जाएगी जहाँ जहाँ पर नंबर है। और जल्दी से ग्राफ बना लेता हूँ यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा ज़ीरो, यहाँ पर लिखूँगा वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है। और ये मेरे जो है ग्राफ के नोट्स हो गए। अब मैं क्या करूँगा कि ये जो सारे के सारे नोड्स मैंने यहाँ पर ले रखे हैं, मैं इनको कनेक्ट करूँगा और इनमें से कुछ ही नोड्स को कनेक्ट करूँगा just to make things simpler, ठीक है। तो ज़ीरो टू टू में मैं क्या करूँगा, और ये माइनस वन है, मैंने टाइपो कर दिया यहाँ पर, और मैं बताऊँगा क्यों माइनस वन है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि बहुत ही सिंपल सा काम करूँगा, कॉस्ट लिख दूंगा। मान लो ये कॉस्ट फोर है, ये कॉस्ट एट है, ये कॉस्ट नाइन है, ये कॉस्ट इलेवन है, ठीक है। अगर मैं कुछ इस तरह का काम करता हूँ तो मैं यहाँ पर भी लिख देता हूँ कॉस्ट टू, ठीक है। क्या मैंने कोई एज छोड़ दी? नहीं, मैंने कोई एज नहीं छोड़ी है। अब मैं क्या करूँगा कि ये जो मेरे यहाँ पर बॉक्सेस हैं इनको फिल करूँगा। ज़ीरो किस किस से कनेक्टेड है? सिर्फ टू से, तो मैं यहाँ पर वन नहीं लिखूंगा, मैं कॉस्ट लिखूंगा फोर। वन किस किस से कनेक्टेड है? सिर्फ टू से, तो मैं यहाँ पर कॉस्ट नहीं लिखूंगा, सॉरी कॉस्ट लिखूंगा, वन नहीं लिखूंगा। और टू किस किस से कनेक्टेड है? टू तीन से कनेक्टेड है, एक तो ज़ीरो से कनेक्टेड है, एक वन से कनेक्टेड है और एक फोर से कनेक्टेड है, फाइव से भी कनेक्टेड है, इनफैक्ट चार से कनेक्टेड है। तो ज़ीरो की जगह पर फोर लिखा जाएगा, ठीक है, यहाँ पर फोर लिखा जाएगा, वन की जगह पर एट लिखा जाएगा और फोर की जगह पर टू लिखा जाएगा और फाइव की जगह पर इलेवन लिखा जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर जो है फिल कर दी है सारी की सारी कॉस्ट। अब बात करते हैं थ्री की, ठीक है। थ्री किससे कनेक्टेड है?
थ्री कनेक्टेड है फोर से, सिर्फ फोर से कनेक्टेड है तो यहाँ पर नाइन लिख दूंगा, ठीक है। और फोर किस किस से कनेक्टेड है, फोर टू और थ्री से कनेक्टेड है, और यहाँ पर फोर और टू के बीच की डिस्टेंस टू और फोर और थ्री के बीच की डिस्टेंस नाइन। सिमिलरली फाइव सिर्फ टू टू से कनेक्टेड है तो यहाँ पर मैं इलेवन लिख दूंगा, और बाकी सारे स्पेसेस में ज़ीरो मैं फिल अभी कर नहीं रहा हूँ, बट ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो ज़ीरो अदरवाइज लिखा हुआ है वो आएगा। अब कभी-कभी क्या होता है कि कॉस्ट ज़ीरो भी हो सकती है, ठीक है। बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनको जब आप मॉडल करोगे तो उसमें कॉस्ट ज़ीरो भी हो सकती है, एक जगह से दूसरी जगह जाने की कॉस्ट ज़ीरो भी हो सकती है। मान लो मैं कॉस्ट को ना टाइम मानूँ ना डिस्टेंस मानूँ, मैं कॉस्ट को वो पैसे मानूँ जहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बहुत ही रियलिस्टिक से एग्जांपल देने की कोशिश करता हूँ। अगर आप डिलीवरी बॉयज़ की बात करें, फ्लिपकार्ट की बात करें, तो मान लो कि एक ट्रक जा रहा है, ठीक है, एक ट्रक जा रहा है दिल्ली से लेकर लेट से बैंगलोर, ठीक है, और उस ट्रक के अंदर बहुत सारी स्पेस अवेलेबल है। अब अगर उस ट्रक के अंदर स्पेस अवेलेबल है तो उस ट्रक के अंदर एडिशनल एक छोटा सा सामान और ले जाने की कॉस्ट ज़ीरो है, ठीक है। तो कॉस्ट ज़ीरो भी हो सकती है कभी-कभी एक सिटी से दूसरी सिटी में सामान को भेजने की, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो अगर ऐसी कॉस्ट आपकी प्रॉब्लम में आती है कि कॉस्ट ज़ीरो भी हो सकती है, ऐसा सिचुएशन आती है आपकी प्रॉब्लम में, तो आप क्या करेंगे, ये वाली डेफिनेशन को यूज़ करेंगे। आप माइनस वन कर देंगे सारी जगह पर इंस्टेड ऑफ ज़ीरो, ठीक है। तो माइनस वन कर देंगे सिर्फ कुछ प्रॉब्लम्स के लिए, सिर्फ उन प्रॉब्लम्स के लिए जहाँ पर आपकी जो कॉस्ट है वो ज़ीरो हो सकती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर minus one minus one fill कर दूंगा और ये सारे इसमें फिल हो जाएगा, जितने भी ब्लैंक हैं इनमें माइनस वन फिल हो जाएगा। मैं कर नहीं रहा हूँ फिल, ठीक है। तो क्यों किया ऐसा? क्योंकि अगर मैंने कहीं पर ज़ीरो फिल कर दिया तो पता नहीं चलेगा कि ज़ीरो मैंने फिल किया है ज़ीरो कॉस्ट के लिए या फिर देयर इज़ नो एज के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट है। आई होप आप लोग की समझ में ये बात आ गई होगी। अब यहाँ पर कुछ और इम्प्लीमेंटेशंस भी हैं जो कि एग्जिस्ट करती हैं। For example edge set, edge set की अगर मैं बात करूँ तो सिंपली अगर कोई भी एज है, जैसे एक बहुत ही सिंपल सा ग्राफ ले लूँ, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ ज़ीरो, यहाँ पर लिखूँ वन, यहाँ पर लिखूँ टू, और एक बहुत ही सिंपल सा ग्राफ अगर मैं बनाने की कोशिश करूँ तो वो कुछ इस तरह से होगा कि ज़ीरो वन कनेक्टेड है, वन और टू कनेक्टेड है। तो हम क्या करेंगे, जो जो एजेस कनेक्टेड है हम कुछ इस तरह से लिख देंगे, भाई ज़ीरो वन कनेक्टेड है उनको एज अ पेयर लिख देंगे इस तरह से, वन टू कनेक्टेड है और कौन सी कनेक्टेड है, बस इतनी कनेक्टेड है, ठीक है। तो हम कुछ इस तरह से ऐसे लिख देंगे, ज़ीरो वन कनेक्टेड है, एक एज दूसरी एज ये, ठीक है। बट इसको ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता है, ये एक तरीका तो है रिप्रेजेंट करने का ग्राफ को, बट इसको ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता है क्योंकि एल्गोरिदम्स हाईली इनएफिशिएंट हो जाते हैं। ये ह्यूमन के थ्रू तो बहुत अच्छी तरह से रीडेबल है, बट कंप्यूटर के थ्रू अंडरस्टैंडेबल उतना ज़्यादा नहीं है जितने Adjacency List एंड मैट्रिक्स हैं। सो आई होप कि आपकी समझ में आ गया कि एज सेट भी एक रिप्रेजेंटेशन है, बट इतना ज़्यादा हम लोग यूज़ नहीं करेंगे। फिर जिस तरह से मैंने कॉस्ट Adjacency Matrix बताया, उसी तरह से कॉस्ट Adjacency List भी एग्जिस्ट करता है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि जहाँ पर हम लोग कुछ इस तरह से कर रहे थे कि भाई यहाँ पर हमारे पास एक इस तरह की चीज़ थी और हम वहाँ पर ज़ीरो वन टू यहाँ पर लिंक्ड लिस्ट ले रहे थे इस तरह से। इस बार हम लिंक्ड लिस्ट में दो नोड्स लेंगे, एक तो हमारा यहाँ पर वो नोड होगा जिससे ये ज़ीरो कनेक्टेड है, इन दिस केस वन, और उसके बाद जो यहाँ पर दूसरा बॉक्स होगा लिंक्ड लिस्ट का, उसके अंदर हम क्या करेंगे, कॉस्ट लिखेंगे, जैसे मान लो सेवन या इलेवन। तो हमारा लिंक्ड लिस्ट का जो एक नोड होगा उसके अंदर दो वैल्यूज़ होंगी, एक तो किस नोड से कनेक्टेड है ये वाला नोड, और दूसरी चीज़ क्या होगी, दूसरी चीज़ होगी उस नोड की कॉस्ट क्या है। तो किस नोड से कनेक्टेड है ये वाला नोड और उस नोड की कॉस्ट क्या है। आई होप कि समझ में आ गया आप लोगों को। और इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है एज सेट, और कॉस्ट Adjacency List भी उतनी ज़्यादा यूज़ नहीं होगी, but it depends upon your problem. अगर आपकी प्रॉब्लम के अंदर है ये चीज़ तो यूज़ हो भी जाएगी, ठीक है। बात करते हैं कॉम्पैक्ट लिस्ट रिप्रेजेंटेशन की कि ये क्या चीज़ है। कॉम्पैक्ट लिस्ट रिप्रेजेंटेशन एक एंटायर ग्राफ को एक सिर्फ एक सिंगल वन डी एरे में स्टोर करने का तरीका है। और एक कॉस्ट कॉम्पैक्ट लिस्ट रिप्रेजेंटेशन भी होता है, उसमें दो एरेज को मेंटेन करना पड़ता है। इसके बारे में मैं भी आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि इस तरह की और भी बहुत सारी इंप्लीमेंटेशंस हैं जो कि एग्जिस्ट करती हैं, बट हम लोग फोकस करेंगे एक तो Adjacency List पर और दूसरी चीज़ Adjacency Matrix पर, ठीक है। तो ये दो हमारी जो रिप्रेजेंटेशंस हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। हम लोग कोड जो लिखेंगे वो इनके लिए लिखेंगे और आने वाले वीडियोस में और हम लोग समझेंगे ग्राफ्स के बारे में। अगर आप लोगों ने अभी तक Data Structure की Playlist को एक्सेस नहीं किया तो ज़रूर कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.